हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का आज के important general knowledge के वीडियो में। और आज हम कवर करेंगे railway से important क्वेश्चन जो कि railway के एग्जाम्स में बहुत बार पूछ चुका है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन जो railway के एग्जाम में बहुत बार आ चुका है और आने का चांसेस भी बहुत ज्यादा है। तो जैसे हम जानते हैं हमारा ग्रुप डी का एग्जाम सामने है, तो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए क्वेश्चंस। तो आज हम कवर कर रहे हैं अपने gk series का वीडियो नंबर 219। तो अपना कॉपी और पेन लेकर जल्दी से बैठ जाइए मेरे साथ लाइन टू लाइन लिखने के लिए और पढ़ने के लिए, बिल्कुल आसान तरीके से, सिंपल में। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन आ रहा है हमारा, presentation of the first ever railway budget. Railway budget सबसे पहली बार पेश कब किया गया था? सबसे पहले बार, सबसे पहले बार पेश कब किया गया था अपना railway बजट? ठीक है, चलिए साल है आपके पास 1853, 1888, 1925 या फिर 1905। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा साल 1925। 1925 में सबसे पहली बार railway बजट, भारत का railway बजट पेश किया गया था। ठीक है, सबसे पहली बार। Question number 2, where is the wheel and axle plant of Indian railways situated? Wheel and axle जो प्लांट है वो कहाँ पे है? चितरंजन, कपूरथला, बैंगलोर, पेराम्बूर। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा बैंगलोर में आपका व्हील एंड एक्सल प्लांट है, यहाँ पे बनता है। ठीक है, व्हील वगैरह एक्सल वगैरह। Question number 3, diesel locomotive works is situated at. Diesel locomotive work, ठीक है, डीजल लोकोमोटिव के बारे में बात कर रहा है, तो ये कहाँ पे है? पेराम्बूर, वाराणसी, कपूरथला या फिर बैंगलोर। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वाराणसी में। ठीक है, चलिए question number 4, the passenger bogies of Indian railways are manufactured in. Passenger जो बॉगी होता है ना, पैसेंजर ट्रेन जो होता है उसका बॉगीज, पैसेंजर ट्रेन का जो बॉगीज होता है, पैसेंजर बॉगीज, वो कहाँ पे बनता है, मैन्युफैक्चर उस कहाँ पे होता है? कपूरथला, चितरंजन, पेराम्बूर या फिर बैंगलोर में। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा जो पैसेंजर बॉगीज है भारतीय रेल का, वो बनता कहाँ पे है आपका? पेराम्बूर में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए question number 5, in diesel engine ignition is caused by. Diesel engine के अंदर इग्निशन किस किससे होता है? स्पार्क से होता है, ऑटोमेटिक स्टार्टर की वजह से, या फिर कंप्रेशन या फिर फ्रिक्शन से।
तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका जो इग्निशन जो होता है वो आपका कंप्रेशन की वजह से होता है। किसमें? डीजल इंजन के, डीजल इंजन में, ठीक है। चलिए question number six, which train in India has the longest route length? मतलब बोल रहा है सबसे लंबा दूरी तय करने वाला कौन सा ट्रेन है, ठीक है। Which train in India has the longest route length, ठीक है, सबसे लंबी दूरी तय करने वाला ट्रेन भारत में कौन सा है? Vivek express, Indrayani express, Kanyakumari express या फिर बैंगलोर गुवाहाटी एक्सप्रेस। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका simply option number A, Vivek express. Vivek, Vivek express जो है वो आपका आसाम के डिब्रूगढ़ से आपका टोटली कन्याकुमारी तक ट्रेवल करता है, ठीक है, और वीकली ट्रेन है, ठीक है। और ये आपका पकड़ लीजिए अराउंड डिस्टेंस लेता है 4000 किलोमीटर अप्रॉक्स में पकड़ के चलिए, ठीक है, 4273 कुछ ऐसे है, तो मैंने 4000 अप्रॉक्स में पकड़ लिया, ठीक है, 4200 कुछ ऐसे जाता है, मुझे एग्जैक्टली अभी याद नहीं आ रहा तो इसीलिए मैंने 4000 पता है, ठीक है। चलिए question number seven, how much distance was travelled by first train of India? जो भारत का सबसे पहला ट्रेन था, जो सबसे पहला ट्रेन जो चला था वो कितना दूरी तक तय किया था, कितना दूरी तय किया था वो? 33 किलोमीटर चला था, 36 किलोमीटर, 34 या फिर 46 किलोमीटर। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा जो पहला ट्रेन था वो चला था आपका 34 किलोमीटर। कहाँ से कहाँ तक? ये चला था आपका बॉम्बे से थाने तक, ठीक है। चलिए question number eight, the HQ यानी कि हेडक्वार्टर, शॉर्ट में यहाँ एचक्यू लिखा है, the headquarter of South Central Railways is situated at. South Central Railways जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई सिटी, चेन्नई, सिकंदराबाद या फिर मुंबई सेंट्रल में। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा जो साउथ सेंट्रल railway है उसका हेडक्वार्टर है आपका सिकंदराबाद में, ठीक है। चलिए question number nine, the first train started in India on, कौन से साल में भारत का सबसे जो पहला ट्रेन था वो चला था? यहाँ तो हम लोगों ने जाना कि डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया था, यहाँ पे जानेंगे कौन से साल में चालू हुआ था, कौन से साल में चला था वो, 1851, 1852, 1853 या फिर 1854। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा साल 1853, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और अगर एग्जैक्ट डेट पूछ ले तो बता दीजिएगा कि 16 अप्रैल, 1853। ठीक है, चलिए question number 10, in which governor general reign railway lines in India were established. Simple सा क्वेश्चन है, बचा, बता रहा है कि कौन से गवर्नर जनरल के टाइम पे आपका जो railway लाइन बिछाया गया था। ठीक है, चलिए ऑप्शन आपके पास Lord William Bentinck, Lord Cornwallis, Lord Canning या फिर लॉर्ड डलहौजी। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा Lord Dalhousie, option number B. इन्हीं के समय में भारत में railway लाइन बिछवाया गया था। ठीक है, चलिए तो कवर हो गया हमारा 219 आज का railway का टॉप क्वेश्चन था, जो कि हमेशा एग्जाम में पूछता आ रहा है और आपके आने वाले railway के एग्जाम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये railway से रिलेटेड क्वेश्चन। तो आई होप कि आप सभी को अच्छा लगा होगा वीडियो, आसान तरीके से समझ में आ भी गया होगा और आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर भी लिए होंगे। और अगर अभी तक कॉपी में नोट डाउन नहीं किए हो तो मेरे जाने के बाद स्क्रीनशॉट लेके जल्दी से अपने कॉपी में लिख लेना या फिर वीडियो पॉज करके भी आप लिख लेना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ 220 नंबर लेके। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर मेरा वीडियो पसंद हो, और अगर इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी जानकारी अगर मेरे तरफ से कुछ गलत दिया गया हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं उसे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर उसको सुधारने का कोशिश करूंगा। तब तक के लिए thanks for watching the video. जल्दी से अपना स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर लिख लीजिए।